Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे महाराष्ट्र राज्य पुलिस भर्ती 2024 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है इसके लिए आप 5 मार्च 2024 से 31 मार्च 2024 तक आप आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉबरास्ता डॉट कॉम पर, वहां पर आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ से आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद लॉगिन करना है, इसके बाद आपको अप्लाई करना है और लास्ट में पे द फी आपको करना होगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पर एक पोर्टल पर लिंक मिलता है, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको यूजर आईडी या मेल आईडी देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे। पासवर्ड फ्रेंड्स यहाँ पर कैसा होना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है एटलीस्ट वन कैरेक्टर जो है वो आपके लोअर में और अपर केस में, मतलब कैपिटल लेटर्स में। इसके अलावा फ्रेंड्स स्पेशल कैरेक्टर जो आपको यहाँ पर दिए गए हैं उस पासवर्ड में आपके ये होने चाहिए। अगर फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सैंपल के तौर पर बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपका फ्रेंड्स पासवर्ड है ये फ्रेंड्स आप इस तरह से यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें देखिए अपर केस, स्मॉल लेटर्स, आपके फ्रेंड्स नंबर्स आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए। तो आपका जो पासवर्ड है वो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके जो फ्रेंड्स जो आपको यहाँ पर मैंने सैंपल दिखाया है और जो गाइडलाइन आपको दी गई है वो आपके मैच होने चाहिए। ऐसे ही पासवर्ड आप यहाँ पर क्रिएट करेंगे। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपका मोबाइल नंबर आपको देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना होगा आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपका पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो नाम है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा हिंदी में कन्वर्ट होकर। इसके बाद जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आपका आधार कार्ड नंबर देना है। इसके बाद आप इसे यहाँ से डिक्लेयर करेंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से रजिस्ट्रेशन अपना कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए जो आपकी मेल आईडी है और आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर फ्रेंड्स आपको जो आगे की डिटेल्स है वो आपको मिल जाती है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए एक वेरीफाई लिंक आपकी मेल आईडी पर सेंड किया जाता है, जहां से आपकी मेल आईडी पर जो भी वेरिफिकेशन लिंक आया है उसको आपको कंफर्म करना होगा। तो आपको फ्रेंड्स थोड़ी देर वेट करना होता है, जैसे ही वो लिंक आएगा उसे आप कंफर्म कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर आपकी मेल आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है और ये कैप्चा कोड जो है ये डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स जब आप लॉगिन करते हैं तो देखिए आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलता है अपलोड एप्लीकेशन फॉर्म का, जहाँ पर आपको अप्लाई फॉर द पोजीशन का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ से अब आपको फॉर्म अप्लाई करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना है आपका नेम। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो नाम है वो आपको देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फादर नेम या हस्बैंड नेम आपका जो है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर फ्रेंड्स सरनेम देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो मदर नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और ये फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद ये फ्रेंड्स ऑटोमेटिक हिंदी में यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद नीचे पोजीशन है तो आप इनमें से किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कांस्टेबल, ड्राइवर, एसआरपीएफ, बैंड्समैन या फ्रेंड्स प्रिजन कांस्टेबल के लिए, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंपोनेंट है तो आप यहाँ से फ्रेंड्स किस आप यहाँ पर जो है डिवीजन में अप्लाई करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर जा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आप जो नक्सल एरिया है उससे फ्रेंड्स अगर आप छूट चाहते हैं, नक्सलाइट एग्जेम्पशन चाहते हैं तो आप येस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्वालिफाइड एथलीट हैं, प्रोजेक्ट सिख हैं या फ्रेंड्स पार्ट टाइम आप वर्क करते हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, अर्थक्वेक के अफेक्टेड हैं तो आप यहाँ पर येस या नो कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जितने भी ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं इनमें से फ्रेंड्स आप जिस भी ऑप्शन में एप्लीकेबल हैं उसमें फ्रेंड्स आप यहाँ पर येस या नो कर सकते हैं। आप ऑर्फन कैंडिडेट हैं या डिपेंडेंट हैं फ्रेंड्स, आप सन, डॉटर या वाइफ हैं एक्स सर्विसमैन की, तो आप यहाँ पर येस या नो कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है आपकी कैटेगरी का, तो आपको आपकी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपका जो आउटबाइंड नंबर है, जो कि फ्रेंड्स आपका सर्टिफिकेट नंबर होगा वो आपको देना होगा। किस डेट पर ये इशू हुआ है आपको वो जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करनी है। इसके बाद एजुकेशन फ्रेंड्स आपकी क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपका जो क्वालिफिकेशन है उसका पासिंग सर्टिफिकेट नंबर देना है। यहाँ पर आपको देना होगा आपका डेट ऑफ बर्थ। तो फ्रेंड्स आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, ये फ्रेंड्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो डेट, मंथ एंड ईयर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद आपका एज क्राइटेरिया काउंट होकर यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पर जाना होगा। नेक्स्ट पेज पर आने के बाद अब आपका है एड्रेस ऑप्शन। तो फ्रेंड्स पूरा एड्रेस जो भी आप यहाँ पर लिखते हैं वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपका स्ट्रीट नेम क्या है वो आपको यहाँ पर देना है या कोई फेमस प्लेस है। आपका फ्रेंड्स पूरा एड्रेस क्या है, किस स्टेट से आप यहाँ पर जो है आपका कॉन्टैक्ट एड्रेस आपका रहता है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट आपका है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाती है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तालुका कौन सी है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। विलेज या स्टे पोस्टेड आपको देना होगा और उसके बाद आपको पिन कोड देना होगा। तो ये आपका एड्रेस सेक्शन है। ये अगर आपका सेम है तो आप सेम इस पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं और उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रिलीजन ऑप्शन है, रिलीजन सेलेक्ट कीजिए। आपकी जो कास्ट या जाति है वो आप दे सकते हैं, आपकी कोई सब कास्ट है, उपजाति है वो आप दे सकते हैं और ये आपके कास्ट सर्टिफिकेट पर मेंशन होती है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप करंटली सर्विंग है गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट में तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। आपका डोमिसाइल महाराष्ट्र है तो आप यहाँ पर यस करेंगे और आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर और किस डेट पर यह इशू हुआ है वो जानकारी आपको देनी है। आपका डोमिसाइल कर्नाटका है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और यहाँ का फ्रेंड्स आपको जो है सर्टिफिकेट की जानकारी प्रोवाइड करनी होगी।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है category you wish to avail. तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स जो कैटेगरीज है इनमें से आप कोई भी कैटेगरी आपने आपने स्टार्टिंग में सेलेक्ट की है तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर क्रिमिनल लेयर का है। अगर फ्रेंड्स आपका ये ऑप्शन एप्लीकेबल है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। फुलफिल करते हैं आप जो क्वालिफिकेशन है कांस्टेबल के लिए वो आप यहाँ पर यस करेंगे। इसके अलावा मेडिकली या फिजिकली फिट आप हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे। एनसीसी का आपके पास सी टाइप सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस है आपके पास एलएमवी का तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। कंप्यूटर लिटरेसी सर्टिफिकेट आपके पास है या नहीं है वो आपको देना है। इसके अलावा सुसाइडल फार्मर के अगर आप बच्चे हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन आपका एप्लीकेबल है उसके अकॉर्डिंग आप यस या नो करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स एकेडमिक डिटेल का ऑप्शन है तो यहाँ पर देखिए आपको टेन प्लस टू सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपके बोर्ड का नाम देना होगा। आपका ईयर ऑफ पासिंग कौन सा है तो आप यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग यहाँ पर देंगे, आपने इसको कब पास किया है। ये फ्रेंड्स आपको यहाँ सेलेक्ट करने के बाद मार्क्स ऑब्टेन आपको देने हैं, कितने नंबर्स आपने गेन किए हैं, कितने में से गेन किए हैं, जानकारी आपको देनी होगी। अगर आप ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर यस कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आपने यहाँ पर ग्रेजुएट किस स्ट्रीम में किया है वो जानकारी आप दे सकते हैं, नहीं है तो आप सिंपली नो कर देंगे। आप पीजी डिग्री होल्डर हैं तो यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप पुलिस कांस्टेबल पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं पर आप सेलेक्ट नहीं होते फाइनल सिलेक्शन लिस्ट के लिए, तो फ्रेंड्स आप जो यहाँ महाराष्ट्र स्टेट सिक्योरिटी कॉर्पोरेशन है उसके अंदर अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर वर्क करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। तो आपके पास दूसरा मौका भी यहाँ पर होगा वर्क करने का, तो आप यहाँ पर यस कर दें। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से एफिडेविट पर डिक्लेयर करेंगे, यहाँ से सेव करेंगे और एप्लीकेशन प्रीव्यू को चेक कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो ये ऑप्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद upload photograph and signature option है जिसमें आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में। तो आपको अपलोड ए फोटो पर क्लिक करना होगा, फाइल को सेलेक्ट करके आप यहाँ पर अपलोड आपके फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए इसके लिए आपको सैंपल फोटो यहाँ पर दी गई है, नॉर्मल फोटो आपको अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में, पाँच से बीस केबी के बीच में साइज आपका यहाँ पर होना चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करके फाइल को सेलेक्ट करके आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका आता है उसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपकी एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी, तो आपको पे नाउ का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो भी आपको ये कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फिल करना होगा। और उसके बाद फ्रेंड्स आप नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हैं, वॉलेट से पेमेंट करना चाहते हैं, क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जो पेमेंट है वो आप कर सकते हैं। इसके बाद आपके सामने देखिए जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देखिए कार्ड का जो डिटेल्स है वो आप फिल करेंगे, मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप महाराष्ट्र पुलिस का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.